Dettol antiseptic liquid. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Dettol Antiseptic Liquid के बारे में। Dettol Antiseptic Liquid को कहां-कहां यूज कर सकते हैं, कैसे यूज कर सकते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट बात, Dettol Antiseptic Liquid के साइड इफेक्ट यानी कि नुकसान क्या-क्या है, इन सारी बातों को हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, वैसे तो मार्केट में बहुत सारे एंटीसेप्टिक लिक्विड आते हैं, पर Dettol Antiseptic Liquid बाकी सब एंटीसेप्टिक लिक्विड के कंपैरिजन में ज़्यादा इफेक्टिव होता है। जैसे कि Dettol Antiseptic Liquid को अपने बालों के डैंड्रफ हटाने के लिए यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको पानी के साथ समान मात्रा में Dettol लेना है, फिर दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद कॉटन यानी रुई से अपने बालों पे लगा लेना है और इसे कुछ मिनट तक ऐसे ही रहने देना है। फिर जब आप धोइएगा तो इसका रिजल्ट आपको दिखने लगेगा। घाव के इन्फेक्शन का उपचार करने में और छोटे बच्चे के कपड़े और खिलौनों को भी साफ करने में इसका यूज कर सकते हैं, क्योंकि Dettol के इंग्रेडिएंट्स के हिसाब से ये हाइजीन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जिसके कारण ये आपके बच्चे को डायरिया और इन्फेक्शन होने से बचा सकता है। साथ ही ईचिंग यानी कि खुजली, बॉडी में कहीं जलन होने पे या फिर बहुत सारे इन्फेक्शन में यूज कर सकते हैं। कई लोग थर्मामीटर को भी Dettol से साफ करते हैं। ऐसा करने से थर्मामीटर में मौजूद bacteria मर जाता है। हालांकि इससे थर्मामीटर साफ करने के बाद उसे पानी से भी अच्छे से धोएं और उसके बाद उसका प्रयोग करें। अब बात आती है प्रिकॉशन की। लोग Dettol को जहां तहां रख देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। Dettol को हमेशा सूर्य की रोशनी से बचा कर रखना चाहिए, इसलिए आप इसे किसी ऐसे जगह पे रखिए जहां पे सूर्य की रोशनी नहीं पहुंचती हो। और साथ में ये भी ख्याल रखें कि इसे नाक, कान, आँख यानी कि किसी भी सेंसिटिव स्किन पार्ट पे इसका प्रयोग ना करें, ये आपको नुकसान दे सकती है। वहीं बात करें इसका साइड इफेक्ट की, तो इसका सबसे पहला साइड इफेक्ट ये है कि अगर आपका स्किन सेंसिटिव है और आप Dettol का डायरेक्ट इस्तेमाल कर लेते हैं तो ये आपके स्किन को बर्न यानी कि जला सकता है। वहीं दूसरा साइड इफेक्ट ये है कि अगर आप बच्चों को नहलाने में Dettol एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन का डेली ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो बच्चे के बॉडी में रोग से लड़ने की क्षमता को कम कर सकता है और साथ में germs और bacteria से लड़ने की क्षमता को भी कम कर सकता है, क्योंकि जब आप इसको डेली यूज में प्रयोग करते हैं तो ये आपके बॉडी के हार्मफुल bacteria को मारता ही है, साथ में यूजफुल bacteria को भी खत्म कर देता है, जिसके कारण आपके बॉडी का germs और bacteria से लड़ने की क्षमता कम हो जाता है। कुछ लोगों का सवाल होता है कि Dettol Antiseptic Liquid को कोई बच्चा या बड़ा व्यक्ति पी लेता है तब क्या होगा। दोस्तों, Dettol में क्लोरोऑक्सीलिनोल की मात्रा 4.8% होती है, जो कि मछली, मेढक, बिल्ली इस तरह के जानवरों के लिए जानलेवा हो सकता है। साथ ही कुछ लोगों को एलर्जी भी पैदा कर सकता है और साथ में ये आपके नर्वस सिस्टम पे अटैक करके आपको सुस्त बना सकता है। इसलिए आप Dettol के रख रखाव का पूरा ध्यान रखें ताकि ऐसा ना हो पाए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी खराब लगा हो तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कीजिए ताकि हम आने वाले वीडियो में सुधार ला सकें।